ओम सिरीगनी सायनम दूस्तू एस्ट्रो समाधान यूट्यूब चैनल में आपका हार दिक स्वागत हैं दूस्तू आज इकीस वीडियो में हम बात करने वाले हैं चार नवंबर सौंबार की रासी फल के बारे में की हा दिन तुलारासी वालों के लिए कैसा रहने वाला हैं किन-किन चीजों से इनको फाइदा होगा किन-किन चीजों से इनको सावधान रहना होगा इनकी लव लाइफ कैसी रहेगी करियर कैसा रहेगा बिजनिश और व्यापार कैसा रहेगा और स्वास्थ की हम आपको देंगे और इस वीडियो के अंत में हम आपको एक उपाई भी बताएंगे जिससे आप अपने आज के दिन को रिभी अच्छा और बहतर बना सकें दोस्तों आगे वीडियो सुरू करने से पहले मेरी आप लोगों से रिक्वेस्ट है अगर आप हमारे इस चैनल पर न खिला राशी वालों के लिए सौंबार का दिन सबसे पहले बात करते हैं कि आपके लिए आज पोजिटिव रहने वाला है दोस्तों आज आर्थिक इस्तिती आपके लिए काफी मजबूत रहने वाली है और धन प्राप्ति के अच्छे अफसर आज आपको प्राप्त होंगे इसलिए हर तरह से आज सजग रहें, कामकाज को लेकर बहतर प्रदसन करने की आज कोशिस करें, ताकि आपकी आर्थिक इस्तिती में इजाफा हो सके, धन्यधान प्राप्ति के उदेस्यों की आज पूर्टी हो सकती है, जिससे आपका मन बहुती प्रसन रहेगा, दोस्तो साथी साथ समय आज आज आपके लिए बहतरीन परस्तितियां तयार कर रहा है, दोस्तो आज आप अपने अंदर अदबुद उर्जा वे आत्म विश्वास महसूस करेंगे, तथा आपकी कार्रे छमता में भी इजाफा होगा, युवा वर्ग को भी कोई मन मुताविक कार्रे बनने से रहत मिलेगी, आज दोफैरबाद परस्तितियां आपके पक्ष में बहुती अनुकूल है, दिन की सुरुवात में ही अपने महत्पपून कार्रोश सम्बंदित रूप रेखा आप बना ले, संतान की तरफ से कोई सुब समाचार मिलने से बहुत अधिक रहत आपको मिलेगी, दोस्तो कुछ समय से आप अपने अंदर अधभूत परिवर्तन महसूस कर रहे होंगे, अंदर छिपी हुई प्रतिवा और नौलिज को पहचाने तथा उसका प्रियोग करें, इस समय की की गई महनत के निकट भविस्य में बहुती उचित परिणाम आपको हांसिल होने वाले हैं, दोस्तो आज किसी काम में एप्रतियासित लाब की भी इस्तिती बन रही हैं, अपने काम के प्रती एकागर चित रहें, इसके लिए कोई छोटी यात्रा भी आपको करनी पड़ सकती हैं, विध्यारतियों को भी किसी कंपटिशन में सफलता मिलने की आज पूरी संभाव ना है, दोस्तो इस समय की की गई मेहनत के उचित परणाम हासिल करने के लिए करम प्रधान तो होना ही पड़ेगा, इसलिए अपनी उर्जा का आप भरपूर इस्तमाल करें, अगर प्रॉपर्टी संबंदित कोई आज आप योजना बना रहे हैं, तो आज उसके फलीभूत ह होने का समय आ गया है, जी है दोस्तो आज भागय आपके पक्ष में हैं, पिछले कुछ समय से जिन कारों में रुकावटे आ रही थी, आज उन कारों का पूरा होने का समय आ गया है, आपको अपनी मेहनत के अनुरूप उचित परणाम आज हांसिल होने वाले हैं, जिससे काफी खुसी का अनुबब होगा, दोस्तो बात कर लेते हैं आज आपके लिए क्या नेगटिव हो सकता है, दोस्तो परिवारिक विवादों से आज आज आप बचने का प्रियास रखें और सब के साथ आपसी समंजस बहतर बनाए रखने का प्रियास करें, ताकि घर परिवा आप विशेश रूप से रखें, दोस्तो साती सात किसी समय भावुकता और आलस की वज़े से बनते कारों में विगन पढ़ सकता है, और कुछ उपलब्दियां भी हाथ से निकल सकती हैं, जिसकी वज़े से आपको भारी नुकसान का सामना करना पर सकता है, परंतु ज़्या सात सात खर्चों की भी इस्तितियां रहेंगी, आप अपनी कोई महत्पपूर्ण वस्तू आज कहीं रख कर भूल सकते हैं या खो सकती हैं, इसलिए किसी भी प्रकार की आप लापरवाई ना बरतें, दिल की बजाए दिमाग से निर्नेलें, भविश्य की चिंता को छोड़ कर वर्तमान गतिविद्यों पर ध्यान अधिक केंद्रित रखें, ऐसा करना आपके लिए अवश्य से ही लाबदाएक साबित होगा, कभी कभी आपकी संकालू प्रवर्ती आपके और दूसरों के लिए परेशानी का कारण बन जाती हैं, इसलिए अपने विचारों को सकारात मक रखना अति आवशक हैं, आज कोई पेमिन्ट भी आपको करनी पड़ सकती हैं, जिसकी वज़े से आर्थिक इस्तिती थोड़ी कमजूर हो सकती हैं, दोस्तों बात कर लेते हैं, आज आपकी लव लाइफ केशी रहने वाली हैं, दोस्तों के साथ फैमिली गैट टूगेध होना तनाव को दूर करके मन प्रफुलित करेगा, तथा परिवार के लोग भी खुस रहेंगे, दोस्तों साथ इसाथ परिवार में कुछ वैचारिक मतवेद भी रहेंगे, इसलिए अपने व्यस्तम समय में से कुछ समय परिवार के साथ भी व्यतीत करें, दोस्तों परिवा का वातावरन आज सकारात्मक रहेगा प्रेम संबंदों में सात्वित तारखना आवश्चक है साथ-साथ पती-पतनी में भावनात्मक तथा विश्वास पूण रिस्ता रहेगा जिससे घर परिवार में भी वातावरन खुसनुमा रहेगा दोस्तों बात कर लेते हैं आज अच्छी सफलता प्राप्त होगी नोकरी करने वाले जातकों के लिए भी आज का दिन बहुत अच्छ रहेगा जहां दोस्तों आज वैवसाइक गतिविदी पर पैनी नजर रखें लापरवाय की वज़े से पार्टियां तूट सकती हैं और अपमाम जनक इस्तितियां भी उत् सुब है क्योंकि रुक्वी ही पेमेंट मिलने से आर्थिक समस्याएं हल होंगी नोकरी पेशा वैक्तियों को भी उनके उचित परिश्रम के आदार पर तर्रकी के योग बन रहे हैं दोस्तों साथी साथ किसी अंजान वैक्ति से अचाना की घनिष्टता होगी और कोई और्डर भी मिलने की संभावना बन रही है इसलिए अपने वैवसाइक गतिविद्यों पर बहुती अधिक एकागर चित रहें नोकरी पेशा वैक्तियों को भी अपनी फाइलें और दस्तावेज समाल कर रखने की आवश्यक्ता है विध्यार्तियों के लिए भी आज का दिन काफी मिला जुला रहने वाला है 7-7 कोट कचैरी से जुड़े मामलों में भी कोई योजनाएं आप तयार कर सकते हैं जिस से आने वाले समय में आपको अवस्य ही फायदा मिलेगा दोस्तो बात कर लेते हैं आज आपका स्वास्थ कैसा रहने वाला है दोस्तो ठकान और कमजोरी आज आपको महसूस होगी इसलिए उच्चित खानपान और आराम पर भी आप विशेश रूप से ध्यान दें साथ साथ अपने स्वास्थ को और भी अच्छा रखने के लिए आप रोजाना योग करें वयाम करें सौस्त रहें दोस्तो बात कर लेते हैं आज आपके लिए विशेश रुपाय क्या हैं दोस्तो आज आप इश्नान आदिश निरवत्र होने के बाद भगवान शिव को जल में सफेद तिल मिलाकर अर्पित करें और साथी साथ महामृतिज्य मंत्र का एक सो आठ बार जाप आप रुद्रक्ष की माला से अवश्य करें जा दोस्तो ऐसा करने मात्र शेही भगवान भुलेनात बहुत जल्द प्रशन होकर आपके समस्त कष्टों को दूर करेंगे जो भी आपके जीवन में परिशाने चल रही हैं समस्त परिशानियों कांत करेंगे और आपकी समस्त मौनों कामने भगवान भुलेनात के आशिरवास से अवस्य ही बूर्ण होंगी और आपके सबी कारने बहुत यासानी से बनते चले जाएंगे दोस्तों भगवान भुलेनात का शिरवाद आपको प्राप्त हो शच्चे दिल से कमेंट स्बोक्स में जै भुलेनात तवस्य लिखें और वीडियो को लाइक करना ना भूलें धन्यवाद